इस वीडियो में मैं आपको subtraction of two numbers using three variables के एक प्रोग्राम के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर दो हेडर फाइल लेना है, hash include S T D O dot H और hash include S T hash include conio dot H. यहाँ पर S T D I O dot H और conio dot H header files हैं, इंक्लूड इंक्लूड करने के लिए है और हैश का मतलब होता है यहाँ पर प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव। ये दो लाइंस के बाद आपको लिखना है मेन फंक्शन। फिर यहाँ पर हम दे रहे हैं ओपनिंग कर्ली ब्रेसेस, यानी कि यहाँ यहाँ से हमारा प्रोग्राम का मेन बॉडी कंटेंट चालू होगा। यहाँ पर हमने क्या किया है, तीन वेरिएबल्स डिक्लेयर किए हैं, ए बी और सी। जो ए और बी में रहेंगे हमारे एक्चुअल नंबर्स, ए और बी में रहेंगे हमारे एक्चुअल नंबर्स, और सी में और सी में ए और बी का सब्ट्रैक्शन हम स्टोर कराएंगे, इसलिए हम यहाँ पर ले रहे हैं सी। इसके बाद हमने यहाँ पर लिखा एक line print F enter two numbers. इस लाइन के माध्यम से हम यूज़र को यह समझाने का कोशिश करेंगे कि आपको जब भी आउटपुट स्क्रीन पे ऐसा लाइन आए एंटर टू नंबर्स, वहाँ पे आपको दो नंबर्स एंटर करने हैं। फिर हमने यहाँ पे स्कैन एफ में दिया percent D percent D M percent A M percent B. यहाँ पर परसेंट डी जो है वो इंटीजर इंटीजर वैल्यूज़ के लिए फॉर्मेट स्पेसिफायर का काम करता है। एम परसेंट ए का मतलब होता है एड्रेस ऑफ ए, यानी कि जो भी पहला नंबर रहेगा वो ए वेरिएबल के एड्रेस में जाकर स्टोर रहेगा। और यहाँ पर जो हमने दूसरा लिखा है वो है एम परसेंट बी, यानी कि जो दूसरा नंबर बी है, जो दूसरा नंबर जो दिया जाएगा, इंटीजर नंबर जो रहेगा वो बी के एड्रेस में जाकर स्टोर होगा। इसके बाद हमने एक फार्मूला दिया है C equal A minus B, यानी कि सपोज एंटर टू नंबर में हमने पहला नंबर दिया वन और दूसरा नंबर दिया टू, दूसरा नंबर दिया टू, तो suppose enter suppose enter two number में हमने पहला नंबर दिया इलेवन, दूसरा नंबर दिया टू, तो c equal A minus B यानी कि इलेवन माइनस टू कितना हो गया नाइन, सी इक्वल नाइन। इसके बाद जो हम क्या करेंगे, डिफरेंस प्रिंट करा रहे हैं यानी कि सब्ट्रैक्शन। तो यहाँ ने हमने दिया प्रिंट एफ में difference of two number, again format specifier आएगा परसेंट डी। यहाँ पर हमें किसको प्रिंट कराना है, यहाँ पर हमें प्रिंट कराना है सी को, ऐसे आ जाएगा सी, फिर आ जाएगा रिटर्न जीरो, कर्ली ब्रेसेस क्लोज। तो इस तरीके से आउटपुट आएगा नाइन। तो इसके यदि हम हर आउटपुट का एनालिसिस करें, इस प्रोग्राम के हर आउटपुट लाइन का एनालिसिस करें, तो इसमें जो पहला लाइन आएगा एज आ आउटपुट वो होगा एंटर टू नंबर, ये आउटपुट का पहला लाइन होगा। दूसरा लाइन आएगा एंटर टू नंबर, इसमें क्या करना है आपको दो नंबर का इनपुट देना है। सपोज हमने इलेवन लिखा, फिर हमने लिखा टू, यहाँ दो नंबर देना आपको ज़रूरी है, ठीक है। तो जैसा आप, आप ये दो नंबर देंगे, उसके बाद यदि आप एंटर दबाएंगे तो क्या आएगा, आएगा आउटपुट आपका डिफरेंस ऑफ टू नंबर इक्वल नाइन। इस तरीके से आपका ये कंप्लीट आउटपुट आएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.